बहुत समय पहले की बात है. एक गाव में एक किसान रहता था. उस किसान की एक बेहत सुन्दर बेटी थी. दुर्भा गिवश, किसान ने गाव के जमीनदार से काफी धन उधार लिया हुआ था. जमीनदार बूढ़ा और कुरूब था. और किसान की बेटी की सुन्दरता देखकर उसने सोचा की, क्यों न कर्ज के बदले किसान के सामने उसकी बेटी से विवाह का प्रस्ताव. रखा जाए. जमीनदार किसान के पास गया और उसने कहा, तुम अपनी बेटी का विवाह मेरे साथ कर दो, बदले में मैं तुम्हारा सारा कर्ज माफ कर दूंगा। जमीनदार की बात सुनकर किसान और किसान की बेटी के होश उड़ गए तब जमीनदार ने कहा, चलो गाव की पंचायत के पास चलते हैं और जो निर्ने वे लेंगे, उसे हम दोनों को ही मानना होगा। वो सब मिलकर पंचायत के पास गए और उन्हें सब कह सुनाया। उनकी बात सुनकर पंचायत ने थोड़ा सोच विचार किया और कहा, ये मामला बड़ा उलजा हुआ है, आथ हम इसका फैसला किसमत पर छोड़ते हैं। जमीनदार सामने पड़े सफेद और काले रोड़ों के धेर से एक काला और एक सफेद रोड़ा उठाकर एक थैले में रख देगा। फिर लड़की बिना देखे उस थैले से एक रोड़ा उठाएगी और उस आधार पर उसके पास तीन विकल्प होंगे। एक, अगर वो काला रोड़ा उठाती है तो उसे जमीनदार से शादी करनी पड़ेगी और उसके पिता का कर्ष माफ कर दिया जाएगा। 2. अगर वो सफेद पत्थर उठती है, तो उसे जमीनदार से शादी नहीं करनी पड़ेगी, और उसके पिता का कर्फ भी माफ कर दिया जाएगा. 3. अगर लड़की पत्थर उठाने से मना करती है, तो उसके पिता को जेल भेज दिया जाएगा. 5. पंचायत के आदेश अनुसार जमीनदार जुका और उसने दो रोड़े उठा लिए. जब वो रोड़ा उठा रहा था, तो तब तेज आखों वाली किसान की बेटी ने देखा कि उस जमीनदार ने दोनों काले रोड़े ही उठाए हैं और उन्हें थैले में डाल दिया है. सब को बता दे कि जमीनदार दोनों काले पत्थर उठा कर सब को धोखा दे रहा हैं. तीन, वह चुप रह कर काला पत्थर उठा ले और अपने पिता को कर्ज से बचाने के लिए जमीनदार से शादी करके अपना जीवन बलिदान कर दे. उसे लगा कि दूसरा तरीका सही है, पर तभी उसे एक और भी अच्छा उपाय सूझा. उसने थैले में अपना हाथ डाला और एक रोडा अपने हाथ में ले लिया. और बिना रोडे की तरफ देखे, उसके हाथ से फिसलने का नाटक किया. उसका रोडा अब हजारों रोडों के धेर में गिर चुका था और उनम से रंग का रोडा बचा है. तब आपको पता चल जाएगा कि मैंने कौन सा उठाया था जो मेरे हाथ से गिर गया. थैले में बचा हुआ रोडा काला था. सब लोगों ने मान लिया कि लड़की ने सफेद पत्थर ही उठाया था. जमिनदार के अंदर इतना साहस नहीं था कि वो अपनी चोरी मान ले लड़की ने अपनी सोच से असंभव को संभव कर दिया. मित्रों, हमारे जीवन में भी कई बार ऐसी परिस्थितियां आ जाती हैं जहां सब कुछ धुन्धला दीखता है. हर रास्ता नाकाम्याबी की और जाता महसूस होता है, पर ऐसे समय में यद हम परंपरा से हट कर सोचने का प्रयास करें, तो उस लड़की की तरह अपनी मुशिकले दूर कर सकते हैं.